हेलो फ्रेंट स्वागत आपका अपनी चैनल में स्टुडेंट लगा था कमेंट सक्षन में कुछ रिजर्ट के बारे में पूछ रहे हैं तो हर एक कमेंट का रिपलाई नहीं दे सकते इसलिए एक कॉमन वीडियो में बना रही हूँ ध्यान से सुनिएगा पहला आप लोग के प्रॉब्लम में कुमेंट किया गया है कि M.B.A. और विफार्मा A.S.M. के रिजर्ट कब तक आएंगे तो मैं आपको क्लियर कर दू बीटेक A.S.M. का रिजर्ट आ चुका है तो M.B.A. विफार्मा के रिजर्ट इसी वीक में आने के पूरे पूरे चांसेज है क्योंकि higher studies के लिए या jobs के लिए apply करना पड़ता इसलिए university सबसे पहले A.S.M. के रिजर्ट को देती है दूसरा student लगातार पूछ रहे कि carry paper का रिजर्ट कब अपडेट होगा तो देखे carry paper जो होते उनके कभी कोई circular नहीं आते है कॉपियां जो है वो regular जो copies होती उन्हीं के साथ चेक होती है तो जो carry paper के जो result है वो लगातार आप चेक करते रहे हैं क्योंकि update वो कभी भी हो सकते इसकी कोई date नहीं होती है carry paper इतने नहीं होते इसी वज़े से इनका circular भी नहीं आता है तीसरी चीज़ लगाता क्रिस्टुएन पूछ रहे कि events एम 6 एम का result कब आएगा तो 6 एम का result आने में अभी time है आपका result अगस्त में आएगा hopefully अगस्त के second of week में आपका result आ सकता है तो सबसे पहले result जो है वो 8 सेम का आएगा क्योंकि odd सेम के जो result थे वो आ चुके है first semester, third semester, fifth, seventh इनके सबके regular results आ चुके है carry paper result अपडेट होंगे अब सबसे पहले final year events एम का result आएगा उसके बाद carry paper अपडेट होता रहता है उसको आप लोग regular चेक करिए और जो 6 सेम के results है वो आपको अगस में देखने को मिलेंगे जुलाई में result नहीं आएंगे second week में result आने के chances है क्योंकि 6 जो सेम की कुछ कॉपियां कुछ subject की अभी भी check हो रही है तो this is कुछ अपडेट है ये results की this is the latest update जो मेरे हाथ लगी है और अपडेट के लिए चैनल के साथ बने रही है इस चैनल में मैं पूरी कोशिस करती हूँ कि आपको एक authentic news दे सकूँ this is the latest update for more update keep watching subscribe the channel press bell icon and join telegram channel thank you very much